हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Technoboy Aman और मेरा नाम है अमनदीप। सो दोस्तों, आपके मन में हमेशा एक चीज़ आती होगी जब भी आप गियर वाला साइकिल देखते होगे, आपके मन में ये आता होगा भाई गियर वाला साइकिल तो पैसों की वेस्टेज है, जल्दी ख़राब हो जाता है, इसकी क्या ज़रूरत होती है, इसका क्या फ़ायदा होता है। सो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके साथ वो चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ और आपको बताऊंगा ऐसा क्यों होता है, गियर वाला साइकिल ज़्यादा बेटर रहता है सिंगल स्पीड साइकिल से और ऐसा क्यों है। तो दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, जो भी आप साइकिल चलाते हो, ठीक है, वो सिंगल स्पीड है और गियर वाला साइकिल है, उसमें फ़र्क क्या होता है। सेम चीज़ होती है, जो सिंगल स्पीड वाला साइकिल है क्या होता है, जहाँ पे आपके पैडल होते हैं वहाँ पे एक बड़ा गियर होता है और जहाँ पे आपका पीछे वाला व्हील होता है वहाँ पे एक छोटा गियर होता है। ये वो भी गियर वाला साइकिल है बट वो सिंगल गियर वाला साइकिल है। आपके पास एक ही कॉम्बिनेशन है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। अगर आप उसको थोड़ा भारी बनाना चाहते हो ताकि चलने में थोड़ा भारी हो तो पीछे वाले गियर को या छोटा कर दो या आगे वाले गियर को चेंज करके बड़ा कर सकते हो। तो वही चीज़ हमको गियर वाले साइकिल में ऑटोमेटिक मिल जाती है। हम क्या कर सकते हैं, अगर हमको फास्ट चलाना है साइकिल, आगे बड़ा वाला गियर डाल दो, पीछे भी जो है उधर भी आप बड़ा वाला गियर डाल दो, ठीक है, आप आराम से स्पीड बढ़ा सकते हो। ये चीज़ होती है दोस्तों। अब आप खुद सोचो, जो आप स्कूटर चलाते हो, जो गाड़ी चलाते हो, ठीक है, अब एक्टिवा होती है, एक्टिवा में गियर नहीं होते बट उसमें फिर भी ऑटोमेटिक गियर अंदर लगे होते हैं, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स होता है, तो वो आपकी मदद करता है। स्लो स्पीड पे भी आपको पावर मिलती है एक्टिवा पे और फास्ट स्पीड पे भी आपको स्पीड मिलती है अच्छी खासी। बट जो सिंगल स्पीड वाला साइकिल है, जब आप स्लो स्पीड पे हो तो टॉर्क नहीं मिल पाता आपको, आपको पावर ज़्यादा लगानी पड़ती है क्योंकि टॉर्क कम होता है। अगर वही आपका सिंगल स्पीड साइकिल फास्ट चल रहा है, ठीक है, आपकी पैडलिंग अच्छी हो रही है, तो साइकिल अच्छा चलता रहता है, आप जल्दी थकते नहीं हो। बट रेगुलर चलाने के बाद या आप ब्रेक लगाते हो ट्रैफिक में, वहाँ पे ब्रेक लगाने के बाद स्पीड कम हो जाती है, तो आपको फिर वही कम टॉर्क के साथ ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी, आप थक जाते हो। तो Geared वाले साइकिल का दोस्तों यहीं पे फ़ायदा होता है। जब भी आपको ज़रूरत होती है छोटे गियरों की, आप छोटे गियर डाल सकते हो। जब भी ज़रूरत होती है आपको बड़े गियर की, आप बड़े गियर डाल सकते हो। सो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट रहता है। आपने अगर पहाड़ी चढ़नी होती है, आप सिंगल स्पीड साइकिल के साथ आप नहीं चढ़ सकते पहाड़ पे, बहुत ज़्यादा दम लगने वाला है। बट जो गियर वाला साइकिल है वो बड़े ही आराम से, उससे क्या होता है, आपकी स्पीड तो कम हो जाती है बट उसके टॉर्क बढ़ जाती है, आपको कम पावर लगाकर, ठीक है, आप चढ़ाई कर सकते हो। तो ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा रहता है जो गियर वाला साइकिल का है। और जब भी आप अगर पैडलिंग करते हो, ठीक है, स्लो पैडलिंग करते हो, तब पावर लगा रहे हो, आप जल्दी थक जाओगे, आपके जो ये वाले मसल्स हैं ये हार्ड हो जाते हैं, पैडल नहीं कर पाते, साइकिल नहीं चला पाओगे, जल्दी थक जाओगे। जो गियर वाला साइकिल है उस पर आराम से मक्खन की तरह ऐसे साइकिल चलाओ, और आप चलाते ही रह सकते हो डबल या ट्रिपल टाइम तक, उतनी ही पावर में आप जल्दी नहीं थकोगे। ये फ़ायदा होता है गियर वाले साइकिल का, ठीक है। और जो जब आप जैसे पहाड़ ऊपर चढ़ते वक्त भी आपने हल्के गियर डाल दिए, जब नीचे आ रहे हो तब आपके पास भारी गियर होते हैं, वो डाल के आप साइकिल को और फास्ट भगा सकते हो। तो इतना फ़ायदा रहता है गियर वाले साइकिल का। अब अगर आप अपने साइकिल पे लोड भी कैरी करते हो, कुछ सामान कैरी करते हो, तो अगर आपके पास गियर वाला साइकिल है, वो सामान को कैरी करना बहुत ही आसान हो जाता है जो गियर वाला साइकिल है उसके साथ। single speed पे आपका दम लगेगा क्योंकि ज़्यादा फास्ट भगा नहीं पाओगे, सामान लदा होगा तो फिर आपको स्लो चलाना पड़ेगा, आप जल्दी थक जाओगे। अब जो भी बहुत लंबी लंबी राइड्स करते हैं, टूर करते हैं, वो ज़्यादातर 99% गियर साइकिल रखते हैं ताकि वो जल्दी थके ना, वो ज़्यादा सामान भी कैरी कर पाएँ, उनका कंट्रोल भी ज़्यादा बढ़िया रहता है, इसीलिए। और जो गियर ख़राब होने की बात होती है दोस्तों, ज़्यादातर इंडिया में जो साइकिल बिकते हैं वो बिल्कुल सस्ती रेंज वाले साइकिल ज़्यादा बिकते हैं। तो जब भी आप एक सस्ता साइकिल लोगे, उसमें गियर जो नीचे वाली लाइन से, ठीक है, बिल्कुल स्टार्टिंग बॉटम से जो पहला मॉडल दूसरा मॉडल है वो लगे होते हैं, तो उनमें होता क्या है, उनको बहुत ज़्यादा ट्यूनिंग की ज़रूरत पड़ती है, सेटिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो आप खरीद लेते हो वो साइकिल, सेटिंग करवाते नहीं हो, फिर छः महीने बाद एक महीने बाद उसको सेटिंग की ज़रूरत पड़ती है, बट हम फिर भी चलाते रहते हैं, तो वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं इसी वजह से। अब जितने आप सस्ता साइकिल लोगे गियर वाले के साथ, ठीक है, उतनी जल्दी आपको उसकी मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। अब नॉन गियर वाले को भी ज़रूरत पड़ती है, बट वो हल्की फुल्की होती है। अगर आप सीख लो रेगुलर उसकी मेंटेनेंस कैसे करनी है तो वो जल्दी ख़राब होने वाला नहीं है। और ख़राब होता भी क्यों है, आपने साइकिल खड़ा किया हुआ है, ठीक है, अब कई बंदों को नहीं पता, जैसे साइकिल खड़ा हुआ है, आपकी पैडलिंग नहीं चल रही, तो जो गियर है खड़े पे गियर नहीं डालने, ये चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है। अगर आप ऐसे ही बार बार करते रहोगे तो ये ख़राब हो जाएंगे। हाँ, अगर आपके पास गियर वाला साइकिल है, आप ये चीज़ से अपने जो शिफ्टर है उसको ख़राब होने के लिए बचाना चाहते हो, तो मेरी एडवाइस है आप हमेशा सेकंड और सेकंड, आगे भी सेकंड गियर पीछे भी सेकंड गियर पर डाल के खड़ा रखो। अगर कहीं पे आपको लगता है कोई आपके साइकिल के साथ पंगे लेने वाला है तो शिफ्टर जल्दी नहीं खराब होगा। होता क्या है, जब आप सेकंड गियर पे खड़ा करते हो, ठीक है, पीछे से, तो वो ऑलरेडी जितनी ये होती है ना गियर केबल ऑलरेडी खींच लेता है। अगर कोई पंगे लेगा तो वो गियर केबल ढीली ही होगी, ठीक है, शिफ्टर पे लोड नहीं पड़ेगा, शिफ्टर खराब नहीं होगा। फिर आप जब, जब दोबारा आओगे वापस गियर डाल दोगे वापस, आराम से टाइट। अगर आपने छोड़ दिया उसको सातवें पे या आठवें पे, ठीक है, तब आके किसी ने पंगे लिए तो जो डेरिलर होता है वहाँ से टेंशन रिलीज नहीं होगी, शिफ्टर पे लोड पड़ेगा, इसके अंदर से जो प्लास्टिक पार्ट्स होते हैं, स्प्रिंग होते हैं, वो टूट जाएंगे, इसीलिए जो साइकिल है ख़राब हो जाता है। और हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना होता है, जो साइकिल है गियर वाला साइकिल, जिस तरफ गियर लगे हैं उस तरफ साइकिल गिरना नहीं चाहिए। अगर गिर चुका है, बहुत ज़ोर से गिरा है, तो उसके बाद आपने चलाना नहीं है साइकिल। अगर आपने गिरने के बाद पीछे जो लगा हुआ है डिरेलर वो टेढ़ा हो गया है, अगर उसके साथ आपने चलाने की कोशिश की, फर्स्ट सेकंड गियर में जाओगे, इधर व्हील है, जो स्पोक्स हैं उसके अंदर अटक जाएगा, अटकने के बाद वो टूट जाता है, इसीलिए ख़राब होने के ये चांसेस ऐसे पैदा होते हैं। सो, दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है गियर वाले साइकिल का। जैसे आप अभी स्टार्ट कर रहे हो राइडिंग करना, या ठीक है, जैसे थोड़े एज लोग होते हैं उनके घुटनों में उतनी ताकत नहीं होती, ठीक है, तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा बेटर रहता है इसी वजह से, क्योंकि जब आप बिना पावर के फास्ट पैडलिंग करते हो उससे आपका फैट भी बर्न होगा जल्दी single speed वाले साइकिल के मुकाबले, और फालतू का जो लोड आपकी नीज पे पड़ता है वो नहीं पड़ेगा। और जो गियर वाला साइकिल है वो दोस्तों जब आप चलाओगे, ठीक है, एक दो दिन चलाने के बाद अगर आप single speed साइकिल चलाओगे तो वो मज़ा भी नहीं आता। जो गियर वाला साइकिल है वो चलाने का अलग ही मज़ा है, क्योंकि आप लंबा राइड कर पाते हो, आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, ठीक है, एक पर्टिकुलर स्पीड के अकॉर्डिंग आप अपनी जो गियर चेंज करके आप अपनी पैडलिंग हमेशा सेम रख सकते हो, वो सबसे ज़्यादा एडवांटेज है। दोस्तों, एक टर्म यूज़ होती है cycling की भाषा में, बोलते हैं केडेंस। केडेंस क्या होता है? रोटेशंस जो आपके पैडलों की होती है पर मिनट कितनी रोटेशंस होती हैं। अब जो single speed है उस पर आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आपको अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी उसको कंट्रोल करने के लिए, या कम करनी पड़ेगी उसको कम करने के लिए। अब जो केडेंस होती है, नेचुरल केडेंस होनी चाहिए बंदे की 80 पैडल्स पर मिनट। आप आराम से काउंट कर सकते हो, आपके पैडल्स एक सेकंड में एक पैडल से ज़्यादा घूमना चाहिए, वो ऑटोमेटिकली 70-80 के ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है। अगर आप 90 रखते हो तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। अब जो प्रोफेशनल साइकिलिस्ट होते हैं जो लगभग 200-200 किलोमीटर चला लेते हैं साइकिल और बहुत फास्ट स्पीड पे, उनकी केडेंस होती है 100, 110, 120, कई बार जब बहुत स्पीड पे चलाते हैं, स्प्रिंट लगाते हैं, तब 130 तक भी पहुंच जाती है। तो बहुत ज़्यादा केडेंस होती है, वहाँ से पता लगता है एफिशिएंसी कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर वही उनको single speed साइकिल दिया तो वो इतने लंबे लंबे टाइम तक साइकिल नहीं चला पाएंगे।
अब टूर डे फ्रांस होती है, रेसेस होती है 200 किलोमीटर की, ठीक है। अब 200 किलोमीटर की वो डिस्टेंस एक साथ इतने सब बंदे जब इकट्ठे करते हैं, सबके पास गियर साइकिल, तो वो लगभग साढ़े चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे के अंदर अंदर फिनिश कर देते हैं। इतनी ज़्यादा फास्ट, बिना गियर के इतना कम टाइम में कंप्लीट करना बहुत मुश्किल है। और वो रेसेस चलती हैं लगभग 25 दिन, 23 दिन की होती हैं, दो दिन बीच में छुट्टी होती है। अब वही उनको अगर सिंगल स्पीड साइकिल पकड़ा दिया, भाई थक जाएंगे, कुछ भी हो सकता है, उनको बैंड बज जाएगी, नहीं कर पाएंगे वो। गियर वाले साइकिल पे ही पॉसिबल है इतनी लंबी रेसेस करनी। सो, दोस्तों I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना दोस्तों। जो लोग नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और दोस्तों मेरे चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहो ताकि मैं और वीडियो बनाता रहूं, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। सो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी cycling, बाय बाय।